तो स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel XP classes में। मैं रामपाल सिंह आप आज आपको हिंदी के अंतर्गत जो काव्य शास्त्र है आपका, उसमें अलंकारों की श्रृंखला के अंतर्गत लेके चलता हूँ। आज सबसे पहला जो हमारा अर्थालंकारों में अब पढ़ने वाला अगला अलंकार है वो है भ्रांतिमान। बच्चों, इससे पहले हमने शब्दालंकार से संबंधित और अर्थालंकार से संबंधित दो वीडियो ऑलरेडी पहले ही डाल रखे हैं, तो उनको भी पढ़ें और उससे लाभ उठाने का प्रयास करें। ठीक, अर्थालंकारों में उपमा, रूपक, उत्प्रेक्षा और अतिशयोक्ति अलंकारों से रिलेटेड जो वीडियो था वो मैं पहले ही डाल चुका हूँ। और आज हमारा जो अगला अलंकार है वो है बच्चों bhrantiman alankar. तो bhrantiman alankar जो है तो इसकी सबसे पहले परिभाषा क्या होती है। ठीक, तो कई बार बच्चों के मन में संदेह और भ्रांतिमान अलंकारों के मध्य ही कंफ्यूजन बन जाता है। ठीक, तो यहाँ मैं दोनों का थोड़ा सा आपको बता दूं कि क्या फ़र्क होता है, फिर इसकी परिभाषा लिखूंगा। ठीक है, भ्रांति और संदेह में क्या फ़र्क है। देखिए, संदेह होता है कंफ्यूजन। ठीक, जैसे दूर से आ, कोई चला आ रहा हो तो बहुत दूर है तो दिखता है कि अरे कोई आ रहा है। ठीक, फिर मन में विचार आता है क्या मनुष्य है कि जानवर है कि मनुष्य है कि जा, ये कंफ्यूजन। फिर और पास आए बोले ये तो मनुष्य है। फिर लगता है कि अरे ये तो हमारा परिचित है, लेकिन रमेश है कि दिनेश है कि दीपक है कि गोकुल है। तो मतलब ये जो बार बार हमारे मन में के शब्द आ रहा है ना कि दीपक है कि रमेश है कि दिनेश है कि महेश है, तो ये के शब्द ही संदेह कर रहा है ना, यही कंफ्यूजन कहलाता है। ठीक, कि पानी है कि आग है, आग है कि पानी है, नारी है कि सारी है, मतलब ये संदेह। और भ्रांतिमान में क्या होता है, भ्रांतिमान में हमारे मन में किसी तरह का कोई संदेह रहते ही नहीं है। हम भ्रांतिमान में सीधा सीधा जो है नहीं वस्तु उसको भी वस्तु मान बैठते हैं। ठीक, जैसे मान के चलो हम अंधेरे में चले जा रहे हैं, वो अंधेरे में अचानक से हमारा पैर रस्सी पे पड़ा, भागो सांप आया, मतलब सीधा हमने उसको ये नहीं सोचा कि रस्सी है कि सांप है कि बिच्छू है कि क्या है ना, सीधा हम भाग खड़े हुए कि सांप है। तो वहाँ देखिए हम कंफ्यूजन में थे कि दिनेश है कि रमेश है, सारी है कि नारी है कि नारी है कि सारी, और यहाँ पे सीधा भागो सांप आया है ना। सरगोश के खरगोश के सिर पे अखरोट गिरा और अखरोट को जैसे सिर पे गिरा वो भाग खड़ा हुआ, भागो आसमान गिरा, भागो आसमान गिरा, तो ये कहलाता है भ्रांति। ठीक, जहाँ पर हम कंफ्यूजन रहते ही नहीं हैं, हम गलत वस्तु को और वस्तु मान करके उस पर विश्वास कर बैठते हैं। ठीक, तो यही भ्रांति है। भ्रांति का मतलब भ्रम से है और संदेह का मतलब शंका से है। ठीक, तो चलिए इसकी परिभाषा देखते हैं। देखें, जहां अवस्तु में, अवस्तु में वस्तु का आरोप, वस्तु का आरोप कर दिया जाता है। जहां अवस्तु में वस्तु का आरोप कर दिया जाता है वहां bhrantiman alankar होता है, वहां bhrantiman alankar होता है। ठीक, तो देखिए जहां अवस्तु में है ही नहीं वस्तु, अवस्तु माने ना वस्तु, जो वस्तु है ही नहीं उसमें भी वस्तु का आरोप कर दे। रस्सी पे पैर पड़ा और सांप समझ के भाग खड़े, तो रस्सी चूंकि वो थी ही नहीं, ठीक, वो सांप था ही नहीं, वो रस्सी थी, अवस्तु थी, लेकिन रस्सी में हमने क्या समझ लिया, वस्तु क्या समझ ली कि सांप है। तो बस यही, इसी का आरोप करना ही भ्रांतिमान कहलाता है। ठीक, तो जैसे उदाहरण के लिए हम देखें, एग्जाम्पल, बहुत अच्छा उदाहरण है। ठीक, क्या है, किंशुक, किंशुक सुमन समझकर, किंशुक सुमन समझकर झपटा, भौरा सुख की लाल चोंच पर, भौरा सुख की लाल चोंच पर। किंसुक सम, सुमन समझकर झपटा, भौरा सुख की लाल चोंच पर, और तोते ने निज चोंच चलाई, तोते ने निज चोंच चलाई, जामुन का फल, जामुन का फल उसे समझकर। तो देखिए कितना सुंदर उदाहरण है आपका कि किंसुक सुमन समझकर झपटा, किंसुक का है टे, टेसु, बहुत लाल फूल होता है किंसुक का, है ना। तो किंसुक सुमन समझकर झपटा, भौरा सुख की लाल चोंच पर। अब देखिए तोता बैठा हुआ था, तोते की चोंच होती है लाल, ठीक, इस तरह से ऐसे मुड़ी हुई होती है, ठीक। और किंसुक का फूल भी, वो टेसू जिसे बोलते हैं हम, तो टेसू का फूल भी ऐसे ही मुड़ा होता है, वो भी लाल होता है, ठीक। तो भौरे ने जैसे ही तोते की लाल चोंच देखी तो उसे लगा कि ये टेसू का फूल है, और भौरा तो फिर फूल का होता ही है दीवाना, तो वो झपट पड़ा। तो किंसुक सुमन समझकर झपटा, कौन? भौरा। कहाँ? सुख की लाल चोंच पे। उसे लगा कि ये ना हो तो किंसुक का फूल है, टेसू का फूल है, इसलिए झपट्टा मार दिया। अब देखिए ये भ्रांति में पड़ गया बेचारा। लेकिन इधर दूसरे तोते ने, ने चोंच चलाई, तोता भी झपट पड़ा, तोते ने भी अपनी चोंच चला दी। काय पे? भौरे पे। क्या सोच के? जामुन का फल उसे समझकर। तोते को लगा कि ये काली काली जामुन आ गई है मेरे पास, ठीक, क्योंकि भौरा कैसा होता है? नीला काला, और जामुन भी कैसी होती है? नीली काली। तो देखो दोनों भ्रांति में, भ्रम में फंस गए, ठीक। तोते ने भौरे को देखा तो उसे लगा कि ये जामुन का फल है, और भौरे ने तोते की चोंच को देखा तो उसे लगा कि ये टेसू का फूल है। तो यहाँ पे शंका किसी को नहीं है, उसे लगा कि ये टेसू का फूल है इसलिए इसको चूस लो, और तोते को लगा कि ये जामुन का फल है इसलिए इसे खा लो। तो इस तरह से इसमें आप देखेंगे कि भ्रांतिमान अलंकार है, ठीक। इसके बाद अब अगला अलंकार देखते हैं। अगला अलंकार, अगला अलंकार है आपका संदेह, sandeh alankar, ठीक। तो इसकी परिभाषा जो है वो क्या है बच्चों, कि यहाँ मैंने बताया था ना कि कंफ्यूजन बना रहता है, शंका बनी रहती है, काय में? उपमेय में उपमान की, ठीक। तो यही हमें लिखना है कि जहाँ जहाँ उपमेय और उपमान में अनिश्चय की स्थिति बनी रहे, अनिश्चय मतलब क्लियर न कर पाए क्या है, ठीक। जहां उपमेय और उपमान में अनिश्चय की स्थिति बनी रहे वहां क्या होता है? sandeh alankar अलंकार होता है। ठीक, अच्छा, इसकी पहचान जो है, जो पहचान है ना, तो बीच में आपको जब वो पंक्तियाँ पढ़ेंगे तो या तो ये मिलेगा कि या, ठीक, जैसे नारी है कि सारी है कि सारी है कि नारी है कि नारी विच सारी है किस, मतलब ये की शब्द आ रहा है ना, या या मिलेगा। ठीक, रमेश है या दिनेश है या महेश है या सुरेश है, तो या मिलेगा या की मिलेगा। ठीक, ये पहचान है। ठीक, भ्रांतिमान में ऐसा कुछ नहीं होता है। ठीक, वो उसमें समझ ही लिया जाता है। ठीक, तो जैसे देखें इसका उदाहरण, एग्जाम्पल हम देखते हैं। देखें, नारी बिच सारी है, बहुत पॉपुलर है, परीक्षा में पूछा जाता है, आपको याद भी बहुत जल्दी हो जाएगा। नारी बिच सारी है कि सारी बिच नारी है, सारी बिच नारी है। ठीक, आगे कि सारी ही की नारी है, नारी है कि नारी ही की सारी है, सारी है। तो देखिए हर जगह कंफ्यूजन है, समझ में नहीं आ रहा है कि नारी बिच सारी है यानी नारी के बीच में साड़ी है कि सारी बिच नारी है, कि साड़ी के बीच में नारी है। यानी किसी नायिका ने इतनी झीनी सी साड़ी पहन ली थी और वो साड़ी भी उसके शरीर से ऐसे मैच कर रही थी जैसे उसका गौर वर्ण का शरीर था, वैसे ही उसी वर्ण की उसकी साड़ी थी। तो कवि को लग रहा है कि साड़ी के बीच में नारी भर दी है कि नारी के बीच में साड़ी है, तो वही उसको कंफ्यूजन हो रहा है कि नारी बिच साड़ी है कि साड़ी बिच नारी है, कि सारी ही की नारी है कि नारी ही की सारी है। तो यहाँ ये की जो शब्द आ रहा है ना बार बार, ये ये ठीक, ये ये जो तीन जगह आया है, बस यही तो पहचान है संदेह की। ठीक, की शब्द आता है, नारी विच सारी है कि सारी विच नारी है कि नारी ही की सारी है कि सारी ही की नारी है। ठीक, तो चलिए ये अलंकार भी समाप्त होता है, बढ़ते हैं अगले अलंकार की ओर। के बाद अब हमारा जो अगला अलंकार है तो वो अंतिम अलंकार ही रहेगा, क्योंकि जो मुझे लगे कि जो प्रमुख अलंकार हैं बच्चों, मैंने सारे के सारे समाहित कर लिए हैं। आपको किसी भी परीक्षा में कक्षा नौ से लेकर के कक्षा बारह तक के सभी तरह के बच्चों के लिए इन्हीं अलंकारों में से सब कुछ आ जाना है। तो जो हमारा बच्चों अंतिम अलंकार है वो अलंकार है Anvay Alankar.
क्या होता है? अन्वय अलंकार। ठीक, अन्वय अलंकार जो है वो एक्चुअली में बहुत आसान है, सुना शायद हो सकता है कुछ बच्चों ने पहली ही बार हो, लेकिन बहुत आसान अलंकार होता है अन्वय अलंकार। ठीक, इसकी परिभाषा क्या है? परिभाषा लिखने से पहले हो सकता है कि आप समझ लें मुझसे। अन्वय अलंकार में भी क्या किया जाता है? समानता दिखाई जाती है। जैसे उपमा में समानता दिखाई जाती है, प्रतीप में समानता दिखाई जाती है, वैसे ही अन्वय में समानता दिखाई जाती है। लेकिन जहाँ उपमेय के लिए कोई उपमान ही ना मिले तो फिर उसी की उसी से समानता दिखा दी जाए तो वहाँ होता है अन्वय अलंकार। समझ रहे हैं? जहाँ उपमान के अभाव में उपमेय को ही उपमान मान लिया जाता है तो उसे अन्वय अलंकार कहते हैं। ठीक, जैसे अभी उपमा अलंकार का हम एक उदाहरण लें तो उसमें आप देख रहे थे क्या था कि हरिपद कोमल कमल से, तो हरि के पदों की जो समानता थी वो कहा दिखलाई गई थी कमल से। पीपर पात सरस मंडोला, तो यहाँ पीपल के पत्ते से मन की समानता दिखाई गई। लेकिन यदि हम कह दें कि राम से राम और सिया सी सिया, तो राम किस जैसे है? राम ही जैसे है ना। सिया किस जैसी है? सिया जैसी। तो जहाँ उपमान ना मिले तो उपमेय को ही उपमान बना दिया जाए। ठीक, यानी उपमान भी वही हो, उपमेय भी वही हो, उसी की तुलना उसी से कर दो तो वो कहलाता है अन्वय। ठीक, तो बस यही है कि जहाँ उपमान के अभाव में, उपमान के अभाव में उपमेय को ही, उपमेय को ही उपमान मान लिया जाता है। बच्चों बहुत आसान है, बिल्कुल अपने दिमाग पर टेंशन नहीं लेनी है। जब उपमेय उपमान एक ही चीज़ हो, उसी की तुलना उसी से कर दो बस। ठीक, तो वहाँ क्या होता है? अन्वय अलंकार होता है। तो वहाँ अन्वय अलंकार होता है। ठीक, जहाँ उपमान के अभाव में उपमेय को ही उपमान मान लिया जाता है तो वहाँ अन्वय अलंकार होता है। ठीक, जैसे उदाहरण, यद्यपि दुर्बल भारत है, यद्यपि दुर्बल भारत है, पर, दूसरी लाइन में लिख देंगे, पर भारत के सम भारत है। यद्यपि दुर्बल भारत है पर भारत के सम भारत है। अब आपसे कोई पूछे कि भारत कैसा है, तो भारत भारत ही जैसा है, ठीक। तो यहाँ उपमेय उपमा उपमेय भी वही है और उपमान भी वही है। तो वही बात है कि जहाँ उपमान के अभाव में उपमेय को ही उपमान मान लिया जाता है तो वहाँ अन्वय अलंकार होता है, ठीक। तो इस तरह से, या अभी मैंने आपको बताया कि राम से राम, सिया से सिया, तो राम कैसे हैं? राम से। सिया कैसी हैं? सिया से। तो यहाँ जिसकी तुलना जिसी से कर दी जाए, उसकी तुलना उसी से कर दी जाए तो अन्वय अलंकार होता है, ठीक। तो बच्चों इस तरह से आपका ये अलंकार प्रकरण जो है वो समाप्त हुआ और आशा करते हैं कि अन्य प्रकरणों की भांति आपको ये अलंकार प्रकरण भी काफ़ी पसंद आएगा। और यदि बच्चों हमारे वीडियो आपको पसंद आते हैं तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। और साथ ही साथ मैं आपको एक और सूचना दे देना चाहता हूं कि यदि आपको हमारे बनाए हुए वीडियो से कोई भी समस्या आती है, कोई चीज़ समझने में परेशानी आती है, तो आपके लिए हमने एक व्हाट्सएप ग्रुप बनाया हुआ है जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहां से जाकर के आप अपने प्रश्नों का, अपनी समस्याओं का समाधान हमसे प्राप्त कर सकते हैं। और मैं आपको ये भरोसा दिलाता हूं कि आपके समस्त प्रश्नों और शंकाओं का समाधान कंटेंट के आधार पर देने का प्रयास करूंगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।